एक्जिम एक्सपर्ट्स के इस नई वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ और मेरा नाम है राहूल प्रणाद जैसे ही कि आप लोग सब जानते ही है कि हम रेगिलरली इस प्लैटफॉर्म पर वीडियो कोस्ट करते रहते हैं जिससे हमारे पार्टिसपन्स की या हमारे विवर्स की अलग-अलग एक्सपर्ट इंपोर्ट के फिल्ड से लगती कोई भी क्वेरी हो हम उसको दूर कर पाए कई पार्टिसपन्स एक कई विवर्स हमको क्वेशन्स भेजते हैं इमेल के द्वारा या YouTube कॉमेंट्स के द्वारा या हमारी website के उपर post करते हैं तो हम उस questions को भी लेने का try करते हैं कई questions जो हमारे participants हमको post करते हैं हमारे program के दोरा तो definitely उस time तो हम उनका solution देते ही है साथ साथ में उसी questions का answer हम YouTube पर भी देते हैं ताकि जो हमारा program नहीं भी करते हैं उनके भी अगर मन में ऐसा कोई business को कैसे अलग level पर या एक आगे के level पर ले जाए और नए exporters को और नए importers को कितना help कर सकते हैं यह हमारा basic objective रहता है so let's start with today's question आज का question यह है कि sir मैं export field में आना तो चाहता हूँ पर क्या उसमें scope है क्योंकि मैंने सुना है कि exports इंडिया का काफी कम है so अच्छा question है और उसका answer भी बहुत simple है कि जहां पर हमारी growth कम है वही पर तो हमारी opportunity रहती है अगर हमारा growth एक बहुत आगे बढ़ चुका है तो फिर उसका growth की possibility भी कब हो जाती है तो जहां पर हमारा growth अभी इतना हुआ नहीं है उस field में ही हमारा और growth होने के chances है तो अगर मैं सिर्फ data के साथ बात करूँ तो इंडिया is 18th largest exporter of the world याने कि जो 200 देश 200 से जादा देश है अगर उनकी list बनाई जाए तो उस list में इंडिया 18th number पे आता है 18th number पे आता है largest exporter में बट अगर मैं percentage wise बात करूँ तो इंडिया exports only 1.7% पूरी दुनिया में जितना भी export होता है उसका सिर्फ 1.7% ही हम export करते हैं on the other hand हम दुनिया के second largest population है याने कि पूरी दुनिया की 17% population तो भारत देश में पाई जाती है याने कि सोची के पूरी दुनिया की 17% population भारत देश में है लेकिन पूरी दुनिया का सिर्फ 1.7% export ही इंडिया करता है so there is a very wider scope एक बहुत बड़ा scope है जिससे हम और export में आगे बढ़ सकते हैं in fact अगर दुनिया का सबसे बड़ा exporter obviously most लोगों को पता है कि चाइना है और चाइना की population भी हमसे जादा है तो अगर उसी के हिसाब से बात करें तो we should be second but we are not second we are 18 याने कि चाइना और हमारे बीच में कितने सारे countries ऐसे है जिसकी population जिसकी country की size हमसे बहुत छोटी है कई countries तो ऐसी है कि जिनकी size हमारे एक राज्य हमारे एक state जितनी है जितनी गुजरार जितनी महराष्टर जितनी गोवा जितनी मध्यप्रदेश जितनी उत्तरपदेश जितनी उनकी size है उससे भी कम उनकी population है लेकिन उनका export हमसे बहुत ज्यादा है जैसे जर्मनी हो गया फ्रांस हो गया इटली हो गया यह सारी countries की population हमसे बहुत कम है लेकिन फिर भी उनका exports बहुत ज्यादा है तो मेरे सबसे यह इसी भी है क्यूंकि हम हमारी potential को हम हमारी capacity को under utilize कर रहे है हम proper view में या proper तरीके से या proper vision के साथ हम आगे नहीं बढ़ रहे है तो अगर हम एक decide कर ले के हमको एक proper vision के साथ आगे बढ़ना है तो हम definitely काफी आगे बढ़ सकते है और as such government of India का vision है के by the year 2025 याने के आज से 4.4 साल के अंदर हमें हमारा जो export 1.7% है उसको बढ़ा के 5% करना है it's a big vision but it is definitely achievable अगर हमारा youth याने हमारा youngsters इस mission में जूड जाए exports में जूड जाए जितना जादा export हो उतना जादा export करे and as I said export के अंदर सिर्फ आपको एक ही field नहीं है उसके साथ साथ जूड़े हुए बहुत सारी field है तो there is wonderful opportunity और बहुत scope है इस field में लेकिन किसी भी field में आना इतना आसान काम नहीं होता है आपको preparation के साथ आना पड़ता है तयारी के साथ आना पड़ता है आपको mentally, physically, business हिसाब से हर तरीके से आपको तयारी करनी पड़ती है knowledge लेना पड़ता है skills develop करने पड़ते है तो अगर आप इस field में आगे बढ़ना चाहते है और जो untapped opportunity है उसको tap करना चाहते है और अपना भी financial growth अगले level तक ले जाना चाहते है तो I would request you के आप export import field के साथ जुड़िये और जुडने से पहले सारी basics जो है वो समझ लिजे हम इसका एक कोर्स चलाता है हमारे organization उसका एक certification चलाता है जिसके इंदर export import field के साथ जुड़ी हुई सारी practical knowledge हम लोगों के साथ share करते है लोगों को goods कैसे select करना है product कैसे select करना है, market कैसे select करना है product का knowledge कैसे gain करना है buyer के साथ communication कैसे करना है documentation कैसे करना है कौनसी government body के साथ किस तरह से deal करना है ये सारी training हम practically देते है और अगर आप export import field में आना चाहते हैं और अपना career इसके अंदर बढ़ाना चाहते हैं तो I would request के आप नीचे दिये गए number पर call कीजिए हमारी website visit कीजिए या हमें email कीजिए या तो फिर comment section में comment कीजिए और इस golden opportunity को miss मत कीजिए और हाँ साथ साथ में अगर आपको हमारा video पसंद आता है तो video को like कीजिए हमारी channel को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए हमारा data बताता है कि हमारे बहुत सारे viewers है जो इस channel को regularly देखते है लेकिन video देखने के बाग उसको subscribe नहीं करते है या उसको like नहीं करते है आप जैसे like करोगे जैसे subscribe करोगे हमारी भी motivation बढ़ेगी और हम इससे अच्छा content और better content, better questions के answers आपको लाने में वो भी हमें motivate करेगा so please video को like कीजिए हमारी चैनल को subscribe कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और हमारे organization के साथ जूड़िए और भारत के import export को या export को राधर बढ़ाने में help कीजिए thank you very much to the next time bye